Everyone and welcome to NDA Smile. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे top 10 colleges in Maharashtra for engineering. अगर आप इंजीनियरिंग करना चाहते हो mht cet 2023 exam के थ्रू, तो आपको ये सभी ड्रीम कॉलेज पता होना चाहिए। साथ ही साथ इस कॉलेज का प्लेसमेंट, हाईएस्ट पैकेज, इस कॉलेज का कट ऑफ रैंक कितना रहता है, इसके बारे में भी पता होना चाहिए। तो अगर आपको इसको जानना है तो आपको इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना है, साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है। तो चलिए जानते हैं कौन से कौन से कॉलेजेस हैं। तो सबसे पहले तो हम बात करेंगे केमिकल इंजीनियरिंग के लिए। तो केमिकल इंजीनियरिंग के लिए सबसे बेस्ट कॉलेज है ICT, institute of chemical technology, Mumbai. तो दोस्तों, इस कॉलेज का हाईएस्ट पैकेज है 17 लाख और एवरेज पैकेज है 7 लाख। और इस कॉलेज का जो केमिकल इंजीनियरिंग का रैंक है 764। और अगर आप केमिकल में बहुत ही इंटरेस्टेड हो, केमिकल ब्रांच में, तो आपके लिए ये कॉलेज सबसे बेस्ट है। उसके बाद बात करते हैं COEP, मतलब कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग पुणे। तो दोस्तों, इस कॉलेज का हाईएस्ट पैकेज जाता है 40 लाख पर एनम और एवरेज पैकेज जाता है 10 लाख पर एनम। अगर बात करें कंप्यूटर इंजीनियरिंग की, अगर ट्रेंड के हिसाब से जाए तो इस कॉलेज की रैंक है कंप्यूटर इंजीनियरिंग के लिए 123। के बाद आते हैं हम VJTI, Veer Mata Jijabai technological institute Mumbai, Matunga. तो इस कॉलेज का हाईएस्ट पैकेज जाता है 44 लाख और एवरेज पैकेज जाता है 12 लाख। अगर आपको इस कॉलेज में कंप्यूटर इंजीनियरिंग के लिए एडमिशन लेना है तो आपकी रैंक 91 होना चाहिए। उसके बाद बात करते हैं Shri Ramdev Baba college of engineering and management Nagpur. इस कॉलेज का हाईएस्ट पैकेज जाता है 20 लाख और एवरेज पैकेज जाता है 7 लाख। अगर आपको इस कॉलेज में कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग में एडमिशन्स लेना है 2275 होनी चाहिए। तो दोस्तों, मैं आपको यहाँ पे जो भी रैंक्स बता रहा हूँ ये जनरल ओपन की है, तो आपको इसके हिसाब से ही आपका जो कैटेगरी है उसके हिसाब से आपको रैंक को डिसाइड कर लेना है। तो दोस्तों, बात करते हैं SPIT, Sardar Patel institute of technology Mumbai. तो इस कॉलेज का हाईएस्ट पैकेज जाता है 42 लाख और एवरेज पैकेज जाता है 11 लाख। अगर आपको इस कॉलेज में कंप्यूटर इंजीनियरिंग में एडमिशन्स लेना है तो आपकी रैंक लगभग 258 रैंक होनी चाहिए। अब बात करते हैं MIT WPU Pune. तो दोस्तों, इस कॉलेज का हाईएस्ट पैकेज जाता है 38 लाख पर एनम और एवरेज पैकेज जाता है 6 लाख पर एनम। अगर बात करें इस कॉलेज में अगर आपको कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग में एडमिशन्स लेना है तो आपकी रैंक लगभग लगभग आप मान लो 3000 के आसपास आपकी रैंक होनी चाहिए। मतलब दोस्तों, अगर आपको जेईई में mht cet में अगर 85 अबव परसेंटाइल है तो आपको ये कॉलेज डेफिनेटली मिल जाएगा। उसके बाद करते हैं वी आई टी पुणे। तो इस कॉलेज का हाईएस्ट पैकेज जाता है 26 लाख पर एनम और एवरेज पैकेज जाता है 6 लाख पर एनम। अगर आपको इस कॉलेज में कंप्यूटर इंजीनियरिंग के लिए एडमिशन्स लेना है तो आपकी रैंक लगभग 1343 के आसपास होनी चाहिए, तभी आपको वी आई टी पुणे मिल सकता है कंप्यूटर इंजीनियरिंग। उसके बाद करते हैं Walchand college of engineering Sangli. ये कॉलेज गवर्नमेंट ऑटोनॉमस कॉलेज है और इस कॉलेज का हाईएस्ट पैकेज जाता है 34 लाख और एवरेज पैकेज जाता है 7 लाख पर एनम। अगर बात करें इस कॉलेज में कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग के लिए कितनी रैंक्स होनी चाहिए तो 1171 के आसपास आपकी रैंक होनी चाहिए, तभी आपको इस कॉलेज में computer science and engineering branch easily मिल जाएंगी। उसके बाद बात करते हैं K J Somaiya college of engineering Mumbai. इस कॉलेज का हाईएस्ट पैकेज जाता है 40 लाख पर एनम और एवरेज पैकेज जाता है 6 लाख पर एनम। अगर बात करें कंप्यूटर इंजीनियरिंग में एडमिशन्स लेने के लिए तो इस कॉलेज में रैंक लगती है आपकी लगभग 1100 के आसपास आपकी रैंक चाहिए, तभी आपको के जे सोमैया कॉलेज इजीली मिल जाएगा। उसके बाद लास्ट कॉलेज जो है हमारा पी आई सी टी पुणे। तो इस कॉलेज का हाईएस्ट पैकेज जाता है 44 लाख और एवरेज पैकेज जाता है 8 लाख पर एनम। अगर बात करें रैंक की तो इस कॉलेज में कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग के लिए आपकी रैंक लगभग 598 के आसपास होनी चाहिए, तभी आपको P I C T Pune easily मिल जाएगा। तो दोस्तों ये थे जो कॉलेज टॉप 10 कॉलेजेस थे। अगर आपका ड्रीम कॉलेज यही कॉलेजेस है तो प्लीज़ आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है और साथ ही साथ आपका कोई भी डाउट्स है रिगार्डिंग कॉलेजेस प्रिपरेशंस के बारे में वो भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। तो मिलते हैं इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो में।